एक ऐसा स्विच बोर्ड जो रूम के लिए इंपॉर्टेंट है बट उसे हम हाइड करना चाहते हैं, जिसे हटाना नामुमकिन है बट हाइड करना बहुत आसान है। सबसे पहले तो हम स्विच बोर्ड का नाप ले लेंगे और उसी के अकॉर्डिंग cardboard पर मार्किंग कर लेंगे। हाफ राउंड्स के लिए मैंने दो प्लेट्स का यूज़ किया है। मेजरमेंट के अकॉर्डिंग लाइंस करने के बाद हम कटिंग कर लेंगे। अब एक दूसरी शीट लेंगे और हाफ राउंड की दूसरी शीट भी कट कर लेंगे। अब बची हुई स्ट्रिप पे मैंने स्विच बोर्ड के विड्थ के अकॉर्डिंग ही तीन स्ट्रिप्स कट की हैं। उनमें से एक स्ट्रिप पर मैंने हाइट के अकॉर्डिंग बीच में से कट कर लिया है और अब चारों स्ट्रिप्स को मैंने पेस्ट कर लिया है। ये स्विच बोर्ड का हम बेस रेडी कर लेंगे। अब बची हुई शीट में से मैंने सिक्स स्ट्रिप्स स्विच बोर्ड की हाइट के अकॉर्डिंग ही कट कर लिए हैं। ऐसा नहीं है कि हम बुक्स के ही cardboard यूज़ करें, इसकी जगह हम कॉरोगेटेड cardboard शीट भी यूज़ कर सकते हैं। तो सारे पार्ट्स कट हो जाने के बाद अब हम इन सभी को एक साथ असेंबल करेंगे, जिसके लिए हम ग्लू गन यूज़ करेंगे। तो फ्रेंड्स, अपना आर्टवर्क तो बन ही रहा है, मगर सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि आपने मेरा चैनल अगर अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलना। सारे पार्ट्स स्टिक हो जाने के बाद हम मास्किंग टेप यूज़ करेंगे इसको और मजबूत रखने के लिए। मास्किंग टेप पेस्ट हो जाने के बाद हम वाइट शीट लेंगे और इसके ऊपर पेस्ट कर देंगे। अब इसकी कवरिंग के लिए मेरे पास दो ऑप्शन थे, या तो मैं एक फाइल कवर ले लूँ या फिर एक थिक बटर पेपर लूँ। तो यार रिसेंटली मैंने कपड़े परचेज़ किए थे, उन्हीं में ये प्लास्टिक शीट जैसा ही बटर पेपर मिला और मैंने सोचा इसी को मैं यूज़ करती हूँ। तो इसे मैंने cardboard के बेस पर अच्छे से ग्लूगन से पेस्ट कर दिया। अरे अरे रुको ज़रा, अभी ये कंप्लीट नहीं हुआ है, अभी तो इसका बेस ही रेडी हुआ है।
तो यार
पिछले प्रोजेक्ट के लिए मैंने ये प्लास्टिक मिरर परचेज़ किए थे और इन्हें यूज़ करना बहुत इजी है, इसलिए मैं इन्हें ही यूज़ कर रही हूँ।
तो मैंने तो ऐसे दो लैम्प शेड्स बनाए हैं।
और सच में इनसे मेरे रूम का पूरा लुक चेंज हो गया है। आप लोग भी ज़रूर बना के देखिएगा। Bye bye.